तो जय हिंद। आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में जो चाइनीज़ एयरफोर्स में चाइना का सबसे ताकतवर फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट यानी कि J20 मौजूद है, तो भारतीय वायुसेना कैसे इस फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को काउंटर करेगी, इसके अलावा भारतीय वायुसेना के कौन-कौन ऐसे फाइटर जेट हैं जो कि J20 को पछाड़ सकते हैं, इसके बारे में डिटेल से बताने वाला हूँ। तो मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखेगा। तो आज की डिफेंस अपडेट वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ बता दूं कि फाइटर जेट कितना एडवांस है यह चीज़ मैटर नहीं करती है, पर उस फाइटर जेट को उड़ाने वाला पायलट कितना ट्रेंड है और उस पायलट के पास कितनी स्किल है यह चीज़ मैटर करती है। तो इसका परफेक्ट एग्जांपल आपने देख लिया होगा कि कैसे भारतीय वायुसेना के पायलट ने सेकंड जनरेशन के मिग 21 के द्वारा पाकिस्तान के सबसे एडवांस फाइटर जेट यानी कि एफ सिक्सटी को मार गिराया था। इस इंसिडेंस के बाद यह तो चीज़ साबित हो जाती है कि भारतीय वायुसेना के पायलटों की स्किल एकदम नेक्स्ट लेवल की है। तो इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट के बारे में बात कर लेते हैं। तो जो चाइनीज़ फाइटर जेट होंगे उनको पूरा हिमालय पार करके ही भारत के ऊपर आना पड़ेगा। तो हिमालय के ऊपर हवा बहुत ही ज़्यादा पतली रहती है, तो इसी पतली एयर की वजह से चाइनीज़ एयरफोर्स के फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट को अपनी मैक्सिमम कैपेसिटी से कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। या तो उसको कम फ्यूल को कैरी करना पड़ेगा या तो वेपन लोड कम कर देना पड़ेगा। तो आपके मन में दूसरा सवाल उठ रहा होगा कि चाइना के पास तो टैंकर है तो वो टैंकर से रिफिलिंग करके भारत में आ जाएगा, पर अगर भारत में आके रिफिलिंग करता है भारत के बॉर्डर के नज़दीक भी, तो भारत की सरफेस टू एयर मिसाइल उसे मार गिराएगी। इसके अलावा वो चाइना में रह के एयर टू एयर रिफिलिंग करेगा, फिर भी उसको हिमालय तो पार करना ही पड़ेगा। तो ये सबसे बड़ा माइनस पॉइंट है चाइनीज़ एयरफोर्स का। तो अब कंपैरिजन शुरू करते हैं। तो फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट में एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट कैरेक्टर होता है लो आरसीएस। तो जो चाइना का J20 है उसका लो आरसीएस नहीं है, बल्कि उसका आरसीएस बाकी फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट से ज़्यादा है, क्योंकि उसमें कनार्ड भी लगे हुए हैं। इसके अलावा उसका जो टेल सेक्शन है वो उतना ज़्यादा स्टेल्थी नहीं है। तो भारतीय S U thirty M K I ने एक बार J20 फाइटर जेट को डिटेक्ट भी कर लिया था, तो उसका जो लो आरसीएस वाला एडवांटेज है वो नहीं मिल पाएगा और भारतीय वायुसेना के फाइटर जेट इसे दूर से ही पकड़ लेंगे और अपनी वेरी लॉन्ग रेंज की एयर टू एयर मिसाइल से मार गिराएंगे। तो एक फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट होने के बावजूद भी लॉन्ग रेंज में चाइनीज़ एयरफोर्स को जितनी ज़्यादा मदद मिलनी चाहिए उतनी ज़्यादा मदद नहीं मिल पाएगी, क्योंकि J20 का आरसीएस उतना कम नहीं है। इसके अलावा शॉर्ट रेंज के बारे में बात करें यानी कि डॉग फाइट की, तो शॉर्ट रेंज की फाइट में S U thirty M K I के सामने चाइना का J20 टिकने वाला नहीं है, क्योंकि S U thirty M K I एक highly manoeuvrable three D thrust vectoring के साथ आने वाला फाइटर जेट है और आप सभी को पता है कि S U thirty M K I कितना मनूवरेबल फाइटर जेट है। अब सेंसर और एवियोनिक्स के बारे में बात करें तो चाइना के J20 के सेंसर और फ्रांस के रफाल के सेंसर में ज़मीन आसमान का फ़र्क है।
तो इन तीन कैटेगरी में भारतीय वायुसेना के जो रफाल और S U thirty M K I fighter jet है वो चाइनीज J20 को बड़ी ही आसानी से पछाड़ सकते हैं। तो ओवरऑल बात करें तो भारतीय वायुसेना का रफाल और S U thirty M K I का जो कॉम्बो है वो किसी भी फाइटर जेट को हरा सकता है, क्योंकि वेरी लॉन्ग रेंज पे जो मीटियोर मिसाइल है वो किसी भी फाइटर जेट को मार गिरा सकती है और S U thirty M K I बड़ी ही दूर से उस फाइटर जेट को पकड़ भी सकता है। और शॉर्ट रेंज यानी कि डॉग फाइट में S U thirty M K I J twenty को धूल चटा देगा। सेंसर और एवियोनिक्स में रफाल फाइटर जेट का मुकाबला J20 कर नहीं पाएगा। तो चाइनीज़ एयरफोर्स में J20 के अलावा एस यू थर्टी फाइव और इसके अलावा रशियन फाइटर जेट के लाइसेंस वर्जन भी अवेलेबल है। तो S U thirty M K I का जो Super Sukhoi अपग्रेडेशन है उसके बाद S U thirty M K की जो परफॉर्मेंस है वो एस यू थर्टी फाइव से भी बेहतर होने वाली है। एस यू थर्टी फाइव के अलावा बाकी के फाइटर जेट को रफाल फाइटर जेट बड़ी आसानी से पछाड़ सकता है। तो एस यू थर्टी फाइव एक मनूवरेबिलिटी के मामले में रफाल से बेहतर है। बाकी एस यू थर्टी फाइव को भी रफाल फाइटर जेट बड़ी ही आसानी से पछाड़ सकता है। तो भारतीय वायुसेना के लिए एक तगड़ा कॉम्पिटिटर है वो है जे सिक्सटी डी। तो अभी फिलहाल इसका कंपटीशन में भारत के पास कोई भी फाइटर जेट अवेलेबल नहीं है। तो भारतीय वायुसेना आगे जाके जे सिक्सटी डी का भी कोई तोड़ निकाल लेगी, क्योंकि जे सिक्सटी डी एक इलेक्ट्रिक वॉरफेयर वेरिएंट है। ऐसा वेरिएंट अभी फिलहाल भारत के पास कोई भी अवेलेबल नहीं है। वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel and thank you for watching.